हाई फ्रेंट्स देखिए इस 500 वाट अप्लिफायर में यहां जो उंगली करके रेजिस्टेंस दिखाया जा रहा है इसका काम क्या है और यह क्यों लगा होता है इसमें थोड़ी सी प्रोब्लम आ गई है तो हम आपको बताएंगा इसको प्योग हलाकि यह 220 ओम कोई कंपनी लेकिन 5 वाट का होता है दोनों रेजिस्टेंस इसका काम है ड्रेवर बोड में जो 78 18 या 78 24 लगा होता है उसको डिरेक्ट 36 वोल्ट न दे करके इस रेजिस्टेंस से हो कर जाता है यह जो कंडेंसर है यह अपने पास लगभग 40 से 45 वोल्ट श्टोर करके रखता है और इतना वोल्ट पर आपका 38 18 या 78 24 फट जाएगा क्योंकि उसका मैक्सिमम इंपुट वोल्टेज लगभग 35 वोल्ट का स्पास होता है इसमें बेल के 37 यातर वी फाइफ अप देख सकते हैं जो की उरिजिनल है हलाकि अब तो 52 मिलने लगा है दोस्तों कभी भी 500 वाट के अम्प्लि यह निकलेगा उतना दमदार आउटपूट बाउंस ओकर नहीं होता है आप अगर यकीन माने तो 37 यातर आजकल तो नहीं आपा रहा है और आ रहा है लेकिन मांगा है कंपनियां नहीं दे पार यह 37 यातर पता नहीं क्यों अहुजा भी बाउंसों में मोडिफाई कर चुका ह है लेकिन 37 यातर की क्वालिटी जो है लोड लेनी की छमता ज्यादा हीट होने पर भी यह जल्दी खराब नहीं होता और बाउंसों तो हम लोग इतना मदल चुके हैं बहुत परसान भी हैं लेकिन सभी कंपनी बाउंसों दे रही तो फिर आप क्या किजेगा आप देख सकते हैं यह 36 बोल्ट से चलने वाला कोमन चारों आठों हलाकि यह दिकतर आठों या चारों दोनों यूज होने वाला एंप्लिफायर है और आजकल के जुआ रहे हैं बाउंसों मॉस्फेट एंप्लिफायर जो बोलते हैं उसमें तो इंटर्नल ओम मैचिंग होता है अप लोड के हिसाब से उसको मैच कर सकते हैं और इसमें अपने मन से कर सकते हैं लोड के इसाब से तो यह 500 वाट का हुजा है लेकिन 700 से 1000 वाट तक भी इस पर बज़ाया जा सकता है क्योंकि इसमें 3770 है 1500 तक हीट होने पर भी यह बिल्कुल राम से बजाता है कोई फर्क नहीं पड़ता एक चेंज और कि यह कंपनी इसमें ट्रोडल ट्रंसफार्मर जो दी है मेन पहले ई आई कोर में आया करता था हलाकि ठीक है यह ट्रंसफार्मर में कोई दिखत नहीं है हाँ यहां कंडेंसर जो लगा है 33 वोल्ट 15000 माइक्रोफरेट के दो पीस यहां केल्ट्रोन के बड़े साइज में जो नॉट वोल्ट से कस्नेवल होते है उसको देना चाहिए था बागी ट्रंसफार्मर याई से और देखने के बाद हैं आप अपना डिसीजन लेजिए तो इसमें और कोई प्रोब्लम नहीं है बस यहीं दिखाना था रेजिस्टेंस की वह